नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का udaan ias academy के ई लर्निंग प्लेटफॉर्म में। आज की इस कड़ी में मैं निखिल केशरी आप सभी के समक्ष भारतीय संविधान से संबंधित कुछ वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को लेकर उपस्थित हुआ हूं। आगे बढ़ने से पहले आपके लिए कुछ जानकारी रहेगी टेस्ट सीरीज के संबंध में। udaan ias academy हर साल की भांति इस साल भी टेस्ट सीरीज आयोजित कर रहा है, जिसमें कि आपके एक थ्रू आउट तैयारी, आपके जो एग्जामिनेशन आने वाली है cgpsc को लेकर प्री की, वहां तक आपको ये एक फ्लो में तैयारी कराने हेतु इस टेस्ट सीरीज को बनाया गया है। इस संबंध में जो भी प्रश्न आने वाले हैं इस टेस्ट सीरीज में, वो cgpsc के जो स्तर अब बन चुके हैं उन्हें पर यह आधारित होगा। ये टेस्ट सीरीज ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों मोड में अवेलेबल है, आप किसी भी मोड में इसे दे सकते हैं। 26 जून से ये टेस्ट सीरीज प्रारंभ हो चुका है। इसमें कुल टेस्ट की संख्या आपको 50 मिलेगी, जिसमें 31 जीएस के और 19 सीसेट के प्रैक्टिस कराए जाएंगे। और एक जानकारी है, 7 जुलाई से cgpsc प्री और मेंस के कंबाइंड बैच हिंदी माध्यम हेतु चालू कर दी गई है, जो कि सुबह 7:30 से 10:30 बजे है। ये एक थ्रू आउट तैयारी कराने के लिए है। इसमें हम 40 छात्र हेतु विशेष बैच का आयोजन कर रहे हैं, तो अधिक से अधिक मात्रा में आइए और यहाँ पर अगर जो पहले आएगा वो क्या करेगा, यहाँ पर विशेष बैच को ज्वाइन कर पाएगा। ठीक, बढ़ते हैं हमारे पहले प्रश्न की ओर। हमारा पहला प्रश्न राष्ट्रपति से संबंधित होगा कि राष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित किसी विषय, ठीक है, मतलब प्रश्न किससे है, राष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित है। हाल ही में क्या होने वाला है, राष्ट्रपति जी का चुनाव होने वाला है। तो राष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित किसी विषय का विनियम मतलब रेगुलेशन संसद किस अनुच्छेद के माध्यम से करेगा। ठीक है, मतलब यहां पर प्रश्न ये पूछना की कोशिश कर रहा है कि ये विनियम कौन करेगा, ये नहीं पूछना चाहता है। यहां पहले ही डिफाइन कर दिया गया कि ये विनियम कौन करने वाला है, संसद करने वाला है। ये रूल्स या रेगुलेशन संसद बनाने वाली है। इसमें अनुच्छेदों को लेकर पूछा गया कि कौन से अनुच्छेद के माध्यम से यह किया जाएगा। एक एक करके अनुच्छेद की ओर चलते हैं। अनुच्छेद 50, हमें पता है कि अनुच्छेद 50 डीपीएसपी का मैटर है, तो यहां हो नहीं सकता। वैसे भी अनुच्छेद 50 में क्या है, विधायिका और कार्यपालिका को यहां पर अलगाव की बात की गई है, न्यायपालिका से कार्यपालिका का। अनुच्छेद 71, अनुच्छेद 71 इसका राइट आंसर है। कुछ लोग बोलेंगे कि अनुच्छेद 55 होना चाहिए, उसमें निर्वाचन का प्रावधान किया गया है। दोस्तों देखो, निर्वाचन की रीतियां बताई गई हैं अनुच्छेद 55 में। अनुच्छेद 58 में यहां पर योग्यताओं के बारे में बताया गया कि योग्यताएं क्या होंगी, क्वालिफिकेशंस क्या होने चाहिए, उसके बारे में प्रावधान है। लेकिन विनियम बनाने की जब बात आती है कि संसद विनियम बना सकती है, ये आपको भारतीय संविधान के अनुच्छेद 71 में मिलेगा। अनुच्छेद 71 में बताया गया कि संसद राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के चुनाव हेतु इस संविधान में उपबंधित उपबंधों को लेकर उसके अधीन रहते हुए ही क्या कर सकती है, विनियम बना सकती है। आंसर होगा इसका अनुच्छेद 71। संवैधानिक प्रश्न है, संविधान में डायरेक्ट मेंशन मिलेगा आपको अनुच्छेद 71 में इसी का।
बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न भी हमारे राष्ट्रपति से संबंधित। राष्ट्रपति की पदावधि की समाप्ति, ध्यान से, राष्ट्रपति की पदावधि की समाप्ति से उत्पन्न रिक्ति, ठीक है, राष्ट्रपति की पदावधि की समाप्ति से उत्पन्न रिक्ति। पहली बात तो राष्ट्रपति की पदावधि है कितनी? तो राष्ट्रपति की पदावधि है पांच वर्ष। आर्टिकल छप्पन का सब क्लॉज वन कहता है कि राष्ट्रपति की जो पदावधि होगी वो उनके पद ग्रहण की तारीख से कंटिन्यू चलते हुए कब तक रहेगी? तो पांच वर्ष के लिए रहेगी। तो पदावधि ये हो गया पांच वर्ष का। तो इसकी समाप्ति से उत्पन्न रिक्ति, तो इसकी समाप्ति से उत्पन्न रिक्ति को भरने के लिए किसी कारणवश नवनिर्वाचित राष्ट्रपति, तो इस पदावधि की समाप्ति को भरने के लिए निर्वाचन हुआ था आर्टिकल बासठ के तहत। आर्टिकल बासठ में बताया गया है कि राष्ट्रपति की पदावधि से जब रिक्ति उत्पन्न होगी तो उसको कैसे भरा जाएगा, कब उसके लिए निर्वाचन किया जाएगा। तो यहां पास है कि उसकी रिक्ति को भरने के लिए निर्वाचन तो आर्टिकल बासठ से हो गया है और नवनिर्वाचित राष्ट्रपति आ चुके हैं, इसीलिए यहां पर किसका प्रयोग किया गया, नवनिर्वाचित राष्ट्रपति आ गए। एक माह तक अपना पद ग्रहण नहीं कर सकता है, किसी कारणवश नहीं कर पाया, ठीक है, मतलब यहां पर पदावधि समाप्त हो चुका है पुराने राष्ट्रपति का, नया राष्ट्रपति का चुनाव जाहिर सी बात है कि आर्टिकल बासठ के तहत पदावधि की समाप्ति से पहले ही कर लिया गया होगा। ठीक, राष्ट्रपति की पदावधि की समाप्ति से उत्पन्न होने वाले रिक्ति को भरने के लिए निर्वाचन अर्थात नए राष्ट्रपति का निर्वाचन पदावधि की समाप्ति से पूर्ण कर लिया जाएगा, आर्टिकल बासठ कहता है। तो चुनाव हो चुका है नए राष्ट्रपति का, लेकिन यहां पर पुराने राष्ट्रपति का पदावधि समाप्त हो गया और ये जो नया वाला राष्ट्रपति है वो एक माह तक किसी कारणवश अपना पद ग्रहण नहीं कर पाया है। प्रश्न इसी पर पूछ रहा है कि अब संवैधानिक दृष्टि से कौन सी परिस्थिति उत्पन्न होने वाली है, इस परिस्थिति में संविधान का रूपरेखा क्या होगा। चलिए देखते हैं। पहला, नवनिर्वाचित राष्ट्रपति अनुपस्थिति की आज्ञा लेगा, बिल्कुल गलत। अनुपस्थिति के संबंध में, छुट्टी लेने के संबंध में संविधान में तो कोई प्रावधान नहीं किया गया है, ना कि आज्ञा लेने के लिए भी बात नहीं की गई है। तो पहला यहां पर क्या हो जाएगा, ये गलत पूरी तरीके से। दूसरा कहता है एक माह के लिए उपराष्ट्रपति कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य करेगा, बिल्कुल भी नहीं, यह भी गलत होगा, क्योंकि पदावधि की समाप्ति से उत्पन्न रिक्ति में नया राष्ट्रपति ही बैठ सकता है। यदि कोई कार्यकाल समाप्त हो गया है यहां पास तो नया राष्ट्रपति ही बैठेगा, लेकिन यहां पास यह भी क्लॉज कर दिया गया कि किसी कारणवश नया राष्ट्रपति नहीं बैठ पा रहा है तो जो पुराना राष्ट्रपति अपना पद कंटिन्यू करेगा। जी हां, पांच साल के बाद भी पुराने राष्ट्रपति अपना पद क्या कर सकते हैं, कंटिन्यू कर सकते हैं। जैसे अभी श्री रामनाथ कोविंद जी यदि पांच साल की अवधि समाप्ति हो जाती है 25 जुलाई को, देन उसके बाद भी वो कंटिन्यू कर सकते हैं। यदि नए राष्ट्रपति जो निर्वाचित होके आएंगे अगर उन्हें उन्होंने अपना पद ग्रहण नहीं किया है, ये आपको भारतीय संविधान के अनुच्छेद छप्पन के सब क्लॉज वन के परंतुक में यदि आप ग पॉइंट पढ़ेंगे तब वहां मिलेगा कि पदावधि के समाप्ति के पश्चात भी राष्ट्रपति अपना पद तब तक नहीं त्यागेंगे या फिर नहीं छोड़ेंगे जब तक कि नवनिर्वाचित राष्ट्रपति अपना पद ग्रहण न कर ले। अर्थात संवैधानिक प्रावधान के अनुसार उपराष्ट्रपति कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य नहीं कर सकते। यदि आप उपराष्ट्रपति के कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य करने की बात कहते हैं तो फिर वो आर्टिकल पैंसठ देखना पड़ेगा। आर्टिकल पैंसठ में उन परिस्थितियों के बारे में बताया गया है कि कब एक वाइस प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट के रूप में कार्य करेगा। ये वाला क्लॉज यहां लागू नहीं होने वाला। तीसरा, पुराना राष्ट्रपति अपना कार्यकाल जारी रखेगा। जी हां, यही आंसर है। पुराना राष्ट्रपति क्या करेगा, अपना कार्यकाल जारी रखेगा जब तक कि वो नए राष्ट्रपति अपना पद ग्रहण न कर लें। संसद इस हेतु विधि निर्मित कर सकेगी नहीं, इसके लिए कोई विधि निर्मित नहीं है। क्यों? क्योंकि संविधान में इसका स्पष्ट प्रावधान कर दिया गया है। विनियम बनाने की बात की गई, विधि बनाने की बात की ही नहीं गई है। ठीक, जैसे इससे पहले वाले प्रश्न में हमने विनियम बनाने की बात की थी। तो इस प्रकार से आंसर क्या होगा, सी, पुराना राष्ट्रपति अपना कार्यकाल क्या रखने वाला है, जारी रखने वाला है। बहुत अच्छा क्वेश्चन बनेगा यहां से। ठीक, राष्ट्रपति के कार्यकाल के संबंध में अनुच्छेद छप्पन से, अनुच्छेद बासठ से और अनुच्छेद पैंसठ, जब भी पढ़िए आप तो अनुच्छेद छप्पन, अनुच्छेद बासठ और अनुच्छेद पैंसठ को एक साथ पढ़िएगा ताकि इसके बारे में ओवरऑल डेप्थ जानकारी आपको प्राप्त हो सके। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है आर्टिकल सतहत्तर, इक्यासी, बयासी और ये पचासी, सॉरी ये आर्टिकल्स नहीं, ये संविधान के संशोधन से, ठीक, ये संशोधन है, सॉरी संशोधन है ये पूरा का पूरा, ठीक है। और ये सारे के सारे संशोधन पता है आपको आर्टिकल 16 से रिलेटेड है। भारतीय संविधान के आर्टिकल 16 लोक नियोजन में अवसर की समता से संबंधित है, ठीक, और इसमें जोड़ी मिलाना है, हमें आसान कर दिया इन प्रश्नों को बहुत ज्यादा, ठीक है। एक एक करके यहाँ पर देखते हैं। अनु यहाँ पर जो सतहत्तरवां संविधान संशोधन है वो उन्नीस सौ पंचानवे में किया गया। क्यों किया गया था? क्योंकि यहां पास हमको देना था प्रमोशन में आरक्षण, पदोन्नति में आरक्षण देने के लिए भारतीय संविधान का सतहत्तरवां संविधान संशोधन किया गया और एक नवीन आर्टिकल को यहां पर शामिल किया गया चार क, सोलह का सब क्लॉज फोर का भी क। पहले तक क्या था, सोलह का एक था, सोलह का दो था, सोलह का तीन था और सोलह का चार था। अब सोलह का चार क भी आ गया जो कि सतहत्तरवें संविधान संशोधन से आया। क्यों आया? क्योंकि यहाँ पर इंदिरा साहनी का एक केस हुआ था, इंदिरा साहनी केस जो कि 1992 का है, मंडल केस के नाम से भी जाना जाता है। उसमें प्रमोशन में आरक्षण को यहाँ पर क्या कर दिया गया था, नल एंड वॉइड कर दिया गया। तो उसी को रिवर्स करने के लिए संसद ने एक संशोधन किया और पहला संशोधन था यहाँ पर सतहत्तरवां संविधान संशोधन जो कि बी पॉइंट से रिलेटेड है। किससे रिलेटेड है ये? बी से, अर्थात सोलह चार क से, प्रमोशन में आरक्षण को लेकर। फिर आता है इक्यासीवां संविधान संशोधन, बयासीवां, और फिर आता है पचासीवां संविधान संशोधन। तीन संविधान संशोधन और है यहाँ पर, ठीक है।
पहले पचासी देख लेते हैं, क्योंकि पचासी का भी जो रिलेशन है वो ज्येष्ठता परिणाम से है। क्यों ज्येष्ठता परिणाम से है? कि प्रमोट होने के बाद कोई व्यक्ति क्या सीनियर कहलाएगा या नहीं कहलाएगा। यदि एक व्यक्ति का या दो व्यक्ति मान लेते हैं, दो व्यक्ति का एक ही समय पे जॉब लगा एक ही पद पर, एक व्यक्ति और दूसरा व्यक्ति, एक एसटी कम्युनिटी एक जनरल कम्युनिटी है, दोनों का एक ही समय में एक ही पद पर जॉब लगा, तो दोनों एक दूसरे का ना सीनियर ना जूनियर एक साथ वो चल रहे हैं। लेकिन यहाँ पर यदि किसी व्यक्ति का प्रमोशन जल्दी हो रहा है और दूसरे व्यक्ति का प्रमोशन लेट में हो रहा है, तो ज्येष्ठता परिणाम लागू होने के कारण क्या होगा, जो पहले प्रमोट हुआ, जो बाद में प्रमोट हुआ, वो उसकी तुलना में उतना सीनियर हो जाएगा जितने साल पहले वो प्रमोट हुआ था। अर्थात जिसका प्रमोशन पहले होगा वो सीनियर कहलाने लगेगा और इसका प्रावधान ज्येष्ठता परिणाम के नाम से जाना जाता है, जिसे पचासीवें संविधान संशोधन के द्वारा क्या किया गया था, लागू कर दिया गया था। यह भी आर्टिकल सोलह चार क में ही मिलेगा। कई सारे राज्य क्या करते थे, प्रमोशन में आरक्षण तो देते थे लेकिन वहां पर ज्येष्ठता परिणाम को लागू नहीं करते थे। अर्थात एक समय में मान लेते हैं सन 2002 में दो व्यक्ति का क्या होता है, पद आता है, दोनों सेम रैंक में है, ठीक, सेम पद पर है, सेम रैंक में, सेम साल भर्ती हुई, तो दोनों ना सीनियर ना जूनियर, लेकिन इनका प्रमोशन जल्दी हो जाता है, मान लेते हैं 2008 में, और इनका हो जाता है 2012 में, तो ये दो साल सीनियर कहलाएंगे। अब ज्येष्ठता परिणाम लागू होने से क्या है, सीनियरिटी बेसिस लागू हो जाती है यहाँ पर। तो पचासीवें संविधान संशोधन से यह प्रावधान कर दिया गया। फिर आता है बयासीवां वाला, देखते हैं बयासीवां में क्या किया गया, अनुच्छेद 335 में संशोधन किया गया, सन 2000 का ही यह संशोधन। एक संशोधन किया गया अनुच्छेद 335 में अनुसूचित जाति और जनजाति वर्गों के संबंध में कि उक्त वर्गों के लिए आप जो अर्हक अंक होते हैं, अर्थात परीक्षा में जो न्यूनतम अंक होते हैं उनमें कमी कर सके, या फिर जब इनको आरक्षण दिया जा रहा है तो उनमें हम किसी भी प्रकार के प्रशासन की यहाँ पर एफिशिएंसी की बात नहीं करेंगे। अर्थात अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जनजातियों को आरक्षण देने में यदि ये बात आती कि एफिशिएंसी कम हो रहा है तो उस पर ध्यान नहीं दिया जाएगा। अनुच्छेद 335 में शब्दशः उसे शामिल कर दिया गया है, क्योंकि जब इंदिरा साहनी का केस होता है तो अनुच्छेद 335 का रेफरेंस देकर ही सुप्रीम कोर्ट ने प्रमोशन में आरक्षण और 50% की सीमा का क्या कर दिया था, निर्धारण कर दिया गया था। अर्थात बयासी का संबंध किससे हो जाता है, अनुच्छेद 335 से हो जाता है। देन आता है इक्यासीवां संविधान संशोधन, अब एक ही बचा है, वो है सोलह चार ख। ये क्या कहता है, सोलह चार ख यहां पर प्रावधान करने के लिए किया गया था कि 50% की सीमा का ध्यान नहीं रखा जाएगा। यदि अग्रनयन का सिद्धांत को हम लागू करने का प्रयास करते हैं, अग्रनयन क्या होता है, बैकलॉग पदों की बात कर रहा है कि किसी साल यदि किसी वर्ग को लेकर जो कि आरक्षित वर्ग है, उसमें भी एसटी और एससी कम्युनिटी को लेकर यदि आरक्षित पदों में भी कुछ पद खाली रह जाते हैं, कुछ पद आया, भर्ती प्रक्रिया हुई, लेकिन भर्ती प्रक्रिया में यह पता चला कि जितने पद अलॉट किए गए थे उतने बच्चे नहीं मिल पाए, कुछ पद खाली बच गए हैं, तो वो पद अगले साल क्या हो जाएगा, कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा, जिसे बैकलॉग के नाम से आप जानते हैं।
तो यहाँ पास अग्रनयन के सिद्धांत को लागू किया गया और उसमें 50 परसेंट की जो क्राइटेरिया थी उसे यहाँ पर शामिल नहीं किया गया। यहाँ पर से एक संशोधन किया गया और उसमें यह कह दिया गया कि 50 परसेंट की क्राइटेरिया का ध्यान नहीं रखा जाएगा। तो इसका मतलब है जो बी पॉइंट है वो सी से संबंधित है। चलिए मैच करते हैं। पहले का बी, पहले का बी, दूसरे का सी, तीसरे का ए और चौथे का डी। बी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। ये चारों के चारों संशोधन भारतीय संविधान के अनुच्छेद 16 के संबंध में किए गए हैं। एक और बाद में होता है अनुच्छेद, सॉरी, संविधान का संशोधन 103 जो कि ईडब्ल्यूएस के लिए हुआ था, इकोनॉमी वीकर सेक्शन को लेकर। तो यह है प्रश्न क्रमांक तीन, ठीक है। इसे बहुत अच्छे से डिटेल में पढ़िएगा, बहुत इंपॉर्टेंट केस है इसमें इंदिरा साहनी को लेकर, और भी केस है, है ना, कभी इस पर डिटेल में बात करेंगे। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न क्रमांक चार कहता है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। चलिए विचार करते हैं इस पर। पहला कथन, उपराष्ट्रपति को हटाने से संबंधित संकल्प संसद के किसी भी सदन में रखा जा सकता है। गलत विचार है ये, ठीक। ये वाला पॉइंट क्या है, गलत है, क्योंकि यदि आप उपराष्ट्रपति को हटाने के लिए कोई भी अगर आप संकल्प लेकर आते हैं, प्रस्ताव लेके आते हैं, तो वो सबसे पहले राज्यसभा में ही प्रस्तुत किया जा सकता है, अन्यथा और कहीं प्रस्तुत नहीं किया जाएगा। अर्थात पहला वाला क्या है, गलत है। पूछा क्या है, सत्य पूछा है, अर्थात पहला वाला जहां जहां होगा हम उसे हटा देंगे, तो ये गलत हो जाएगा क्योंकि केवल एक की बात करता है, ये भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। बी और डी ऑप्शन बचते हैं, जिसमें से तीसरा तो कंफर्म है कि सही है, बिना आंख बंद करके इसे सही कर दिया करो, ठीक है। ये भी एक तरीका है एलिमिनेशन मेथड के तहत आप इसे सॉल्व कर सकते हैं। यदि अगर बहुत ज्यादा समय नहीं है तो तीसरा को आप हटा सकते हैं, क्योंकि तीसरा तो हंड्रेड परसेंट क्या होने वाला है, सत्य होने वाला है। चलिए दूसरे की बात करते हैं। उपराष्ट्रपति को हटाए जाने से संबंधित संकल्प को राज्यसभा में विशेष बहुमत से पारित होना आवश्यक है। पहली बात तो भारतीय संविधान में कहीं भी विशेष बहुमत का उल्लेख नहीं है, शब्दशः शब्दशः विशेष बहुमत लिखा ही नहीं गया। वहां पर पूरा प्रक्रिया बताई गई है कि यहाँ पास आपको कुल सदस्य संख्या का बहुमत चाहिए, उपस्थित मतदान का दो तिहाई चाहिए, या फिर कुल सदस्य का दो तिहाई चाहिए, या फिर कुल उपस्थित और मतदान का केवल दो तिहाई चाहिए। बहुत सारे प्रावधान किए गए हैं, लेकिन विशेष बहुमत डायरेक्ट नहीं लिखा गया। डायरेक्ट तो ऐसा नहीं है। बी पॉइंट भी लग रहा है कि गलत होना चाहिए, क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो आर्टिकल 67 है वो तात्कालीन सदस्यों के बहुमत की बात करता है, तात्कालीन जो उपस्थित सदस्य होंगे या फिर तात्कालीन जितने सदस्य होंगे उनकी बात करता है, इफेक्टिव मेजोरिटी की बात करता है। वो एब्सोल्यूट मेजोरिटी की तो बात ही नहीं कर रहा है। जब एब्सोल्यूट की बात नहीं कर रहा तो फिर आप स्पेशल भी बोल ही नहीं सकते कि वो स्पेशल की बात कर रहा होगा। तो यहाँ पर इफेक्टिव मेजोरिटी का प्रावधान किया गया है, अर्थात बी पॉइंट भी क्या हो जाएगा, गलत है। इसका मतलब है इसे भी हम क्या कर देंगे, एलिमिनेट। तीसरा तो हंड्रेड परसेंट ही सच हो जाएगा, ठीक। क्यों? क्योंकि उपराष्ट्रपति को हटाने से संबंधित संकल्प राज्यसभा द्वारा पारित किए जाने के बाद भी जरूरी है कि लोकसभा उस प्रस्ताव का क्या करे, समर्थन करे। जी हाँ, आर्टिकल 67 कहता है कि उपराष्ट्रपति को हटाने के संबंध में जो भी प्रस्ताव राज्यसभा द्वारा पारित कर दिया जाएगा, देन उसके बाद लोकसभा उसका क्या करे, उसको समर्थन जरूर दे, लोकसभा उसका समर्थन करे, तभी वो जाकर क्या होगा, पारित माना जाएगा। इस प्रकार से इसमें केवल उत्तर हो जाएगा केवल तीसरा, अर्थात डी पॉइंट। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में फिर से विचार करने के ऊपर है, विचार करते हैं। चलिए, भारतीय संविधान में स्पष्ट रूप से वर्णित है कि मूल कर्तव्य को न्यायालय द्वारा प्रवृत्त नहीं कराया जा सकता, नहीं कराया जा सकता। देखिए पॉइंट तो बिल्कुल सही है कि न्यायालय द्वारा मूल कर्तव्यों को प्रवृत्त नहीं कराया जा सकता, लेकिन यहाँ जो वाक्य का प्रयोग किया गया है, है ना, इसमें डाउट आना चाहिए आपको। भारतीय संविधान में स्पष्ट रूप से, स्पष्ट नहीं लिखा गया है, जी हाँ, स्पष्ट रूप से उल्लेख नहीं है, ये स्पष्ट रूप से बिल्कुल भी उल्लेख नहीं है, क्योंकि जब आप भाग चार को पढ़ने का प्रयास करेंगे, भाग चार क को मूल कर्तव्य को लेकर, तो वो सीधे सीधे आर्टिकल इक्यावन क में चले जाता है और इसमें पहला पॉइंट दूसरा पॉइंट करते करते ग्यारह कर्तव्यों की बात किया गया है। यहाँ पर कहीं भी ये अलग से नहीं बताया गया कि इनको न्यायालय द्वारा प्रवृत्त नहीं कराया जा सकता, तो स्पष्ट वर्णन तो बिल्कुल भी नहीं है। ठीक, ये हमें पता भले है कि मूल अधिकार या फिर मूल कर्तव्य को न्यायालय प्रवृत्त नहीं, सॉरी मूल कर्तव्य को न्यायालय प्रवृत्त नहीं कर सकता, ये हमें पता जरूर है, लेकिन वो स्पष्ट रूप से वर्णित नहीं है। तो पहला ऑप्शन हो जाएगा गलत। हड़बड़ी में यही पास ना कई बच्चे गड़बड़ी करते हैं, हड़बड़ी में गड़बड़ी यही हो जाता है, वो सोचते हैं कि ये पॉइंट तो सही है, ये पॉइंट सही है, लेकिन संविधान में उल्लेख नहीं है, स्पष्ट उल्लेख नहीं है, शब्दशः उल्लेख नहीं है कि संविधान में ऐसा लिखा ही गया है, ठीक, ये उल्लेख नहीं किया गया है। दूसरा कथन, पहला तो गलत हो गया, जब पहला गलत हो गया है तो फिर ये गलत, ठीक, ये भी गलत, दोनों ऑप्शन क्या दोनों गलत है अब चेक करना पड़ेगा, या फिर दूसरा सही है। अब एक ही चीज हो सकता है, या तो दूसरा सही या तो दोनों गलत। अनुच्छेद सैंतीस में नीति निदेशक तत्व अर्थात डीपीएसपी के न्यायालय द्वारा अपरिवर्तनीय होने का स्पष्ट उल्लेख है। जी हाँ, जी हाँ, इसका उल्लेख है। जब हम डीपीएसपी की बात करते हैं भाग चार की, तो वहां पर आर्टिकल 36 आता है जो कि राज्य की परिभाषा की बात करता है, जो कि सेम एस किसके जैसा है, आर्टिकल 12 के जैसे। फिर आता है आर्टिकल 37 जो कि आपको क्या बताता है कि न्यायपालिका इस भाग में लिखे हुए प्रावधानों को प्रवृत्त नहीं कर सकती, मतलब लागू नहीं कर सकती है, और न ही आप यहां पर समावेदन कर सकते हैं कि आपके डीपीएसपी का उल्लंघन हो रहा है, न्यायपालिका इस पर क्या करे, कोई न्याय दे, ऐसा बिल्कुल भी प्रावधान नहीं किया गया है। डीपीएसपी पूरी तरीके से राज्य के ऊपर छोड़ दिया गया है, उसके प्रसाद पर छोड़ दिया गया है कि राज्य अर्थात सरकार आपको डीपीएसपी के लिखे हुए प्रावधानों को देना चाहती है या नहीं देना चाहती है। हो सकता है तो इस पर डिटेल में अभी बात भी कर लेंगे। अर्थात यहाँ पर दूसरा पॉइंट सही है, पूछा क्या है तो पूछा सत्य ही है। हमेशा ना यहाँ चेक कर लिया करो आप कि वो कथन जो विचार करने के लिए कहता है कि वो सत्य पूछ रहा है या असत्य, इन दोनों चीजों को ना आप क्या कर दिया करो, ब्रैकेट में कर दिया करो हमेशा। खासकर इसको सत्य पूछा है तो पहला सत्य, पहला असत्य है तो गलत, दूसरा सत्य है, अर्थात केवल दो क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा है, डीपीएसपी से ही रिलेटेड है ये, है ना। हाँ, राज्य के नीति निर्देशक तत्व के संदर्भ में सत्य नहीं है। ठीक है, तत्व एक ठीक क्या होगा, राज्य के नीति निर्देशक तत्व के संदर्भ में सत्य नहीं है। इंपॉर्टेंट, इसे आप क्या करेंगे ब्रैकेट पहले कि वो गलत को पूछ रहा है, कौन सा गलत नहीं है, अर्थात जो गलत होगा वही हमारा क्या होने वाला है, उत्तर होने वाला है। पहला, यह न्यायालय द्वारा प्रवर्तनीय नहीं है, बिल्कुल सही है, यह तो बिल्कुल सही है, आर्टिकल 37 अभी जस्ट देखा था। इसका स्पष्ट उल्लेख भारतीय संविधान में किया गया है, चाहे आप इस पॉइंट को लेकर कहें कि हाँ इसका उल्लेख किया गया है, या फिर आप डीपीएसपी को लेकर कहें तो जी हाँ इसका भी उल्लेख किया है भारतीय संविधान में, स्पष्ट रूप से किया गया है आर्टिकल 38 से लेकर आर्टिकल 51 तक। 36 और 37 में कुछ अलग प्रावधान है डीपीएसपी को ही लेकर। फिर है सर्वोच्च न्यायालय में इसे मूल अधिकार के पूरक के रूप में बताया गया है। फिर से एक बार पढ़ते हैं इसे, सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा या सर्वोच्च न्यायालय ने इसे मूल अधिकार के पूरक के रूप में दर्शाया गया है। बिल्कुल सही है। पूरक का मतलब कि मौलिक अधिकार डीपीएसपी के बिना पूरे नहीं है, या फिर वो एक दूसरे के बिना पूरे नहीं है। ऐसा क्यों कह रहे हैं सुप्रीम कोर्ट, देखते हैं इस बात को लेकर। जब संविधान निर्माताओं के सामने यह प्रश्न उठा कि भारतीय संविधान में अधिकारों का समावेश किया जाए या ना किया जाए, क्योंकि हो सकता है कि जो अधिकार हैं वो संसद बनाकर दे दे, या अधिकारों के लिए कोई अलग से एक प्रावधान कर दिया जाए, उसे संविधान में शामिल न किया जाए। तो पहले प्रश्न का समाधान यही निकला कि नहीं, हम संविधान में मौलिक अधिकार पहले से क्या करेंगे, शामिल कर देंगे। प्रश्न अब दूसरा यह आता है कि जब अधिकारों को संविधान में शामिल किया जाएगा तो क्या सारे अधिकार तुरंत दे दिए जाएँगे? क्या ऐसा पॉसिबल है कि एक बच्चा अभी पैदा हुआ, एक परिवार है, जस्ट एग्जाम्पल के तौर पर एक बच्चा अभी पैदा हुआ, ठीक अभी अभी पैदा हुआ और पता है कि इसको ये सब की जरूरत पड़ती है, है ना, जब ये उम्र के किसी पड़ाव पर होता है तो इसे गाड़ी, मोबाइल, है ना, सब चीज की जरूरत पड़ती है, बहुत चीजों की जरूरत पड़ती है, लैपटॉप की जरूरत पड़ती है, लेकिन क्या वो पैदा होगा और उसे तुरंत ही सारे अधिकार दे दिए जाएँगे? तो यहाँ पर बात आई कि नहीं, अधिकार कुछ ऐसे होते हैं जो कि इस बच्चे के लिए अत्यंत आवश्यक है। ये बच्चा मान लो कि भारत के नागरिक हैं और ये संविधान निर्माता है, ये परिवार है, परिवार मतलब संविधान निर्माताओं ने सोचा कि अब अधिकार दिए कैसे जाएँ, तो यहाँ पर यह डिसाइड किया गया कि कुछ अधिकार अत्यंत आवश्यक हैं जो जीने मरने वाले हैं, जो राजनीतिक स्वतंत्रता प्रदान करते हैं, जो आपके विकास के लिए, आपके उन्नयन के लिए, आपके सोचने के लिए, सब कुछ के लिए क्या है, इंपॉर्टेंट है, आपके जीवन जीने के लिए इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उन्हें भाग तीन में मौलिक अधिकार के रूप में रखा गया, जिसे स्वतः लागू करा दिया गया कि अब इन्हें कोई छू नहीं सकता, ये स्वतः लागू हो जाएँगे। लेकिन अब पता चला कि कुछ अधिकार इंपॉर्टेंट तो हैं, ऐसा नहीं है कि इंपॉर्टेंट नहीं है, कुछ अधिकार इंपॉर्टेंट हैं लेकिन अभी नहीं दिए जा सकते। रीजन, पिताजी के पास पैसा नहीं है कि अभी तुरंत बाइक लेके दे दे, लैपटॉप के लिए पैसा नहीं है, तो यहाँ पास उनको रखा गया डीपीएसपी में।
कि कुछ अधिकार इंपॉर्टेंट तो हैं लेकिन अभी वो तुरंत दिए नहीं जा सकते। उसका रीजन ये है कि सरकार इतनी परिपक्व नहीं है या फिर उसके पास इतने आर्थिक संसाधन नहीं है कि वो उन्हें दिलवा सके। दूसरा, बच्चा बाइक नहीं चला पाएगा ना, अभी बाइक चला नहीं पाएगा, मतलब ये अधिकार को हैंडल नहीं कर पाएंगे, या फिर नागरिक इतने परिपक्व नहीं है कि वो उन्हें क्या है समझ सके या फिर उसको हैंडल कर सके। तो कुछ कारणवश अधिकारों की दो श्रेणी बना दी गई। एक ऐसा अधिकार जो कि अत्यंत आवश्यक था वो मौलिक अधिकार में चला गया, और कुछ अधिकार आवश्यक तो थे लेकिन अभी नहीं दिए जा सकते, धीरे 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 दे दिया जाएगा, उन्हें रखा गया डीपीएसपी में। और यहां पर यह कहा गया कि इसे भाई सरकार लागू करेगी, जब पैसा आ जाएगा तो सरकार इन्हें क्या कर देगी, लागू कर देगी। इसीलिए तो भारतीय संविधान के आर्टिकल 38 में कहा गया है कि राज्य है वो लोक कल्याण की अभिवृद्धि के लिए व्यवस्था बनाएगा। आर्टिकल 37 में भी लिखा गया है, ये 38 में है व्यवस्था बनाने के लिए, 37 में भी है कि राज्य का कर्तव्य होगा कि वह इनमें लिखे हुए प्रावधानों को क्या करे, लागू करे। तो ये दोनों चीज यहां पर बताई गई है, सरकार इन्हें लागू करेगी आज नहीं तो कल। डीपीएसपी भी इंपॉर्टेंट है, अर्थात ये दोनों एक दूसरे के पूरक हैं, ये दोनों इसके विकास के लिए अत्यंत आवश्यक है। इसीलिए सर्वोच्च न्यायालय ने ये निर्णय दिया या फिर ये कथन कहा कि मूल अधिकार के ये पूरक के रूप में है, अर्थात ये क्या है, ये भी पॉइंट सही हो जाएगा। अब बात करते हैं चौथे पॉइंट के। जब तीनों सही है तो जाहिर सी बात है चौथा गलत होने वाला है, है ना, क्योंकि गलत को पूछा है वो, जब तीनों सही है तो वो असत्य चौथा ही है। फिर भी पढ़ते हैं, इसके द्वारा नागरिकों को कुछ नैतिक दायित्व सौंपा गया है तथा राज्य पर कुछ प्रतिबंध लगाए गए हैं। गलत, नैतिक दायित्व यहां पर डीपीएसपी को लेकर नहीं सौंपा गया है और न ही डीपीएसपी राज्य पर कोई प्रतिबंध लगाता है, मौलिक अधिकार प्रतिबंध लगाता है, ये वाला अधिकार प्रतिबंध नहीं लगाता है। अगर आप पॉलिटिकल साइंस की बात करेंगे, राजनीतिक विज्ञान के एक विषय में, कि जो संविधान है वो बेसिकली करता क्या है, संविधान या राजनीति ये होता क्या है, या राजनीतिक जो उसको पॉलिटिकल साइंस कहते हैं, ये करता क्या है, ये राज्य के जो शक्तियां हैं, राज्य अर्थात सरकार की शक्तियां और जो नागरिक के जो अधिकार हैं उनमें संबंध स्थापित करता है, उनमें एक संबंध स्थापित करता है। चूंकि राज्य शक्ति का प्रतीक है, शक्तियां किसके पास है, राज्य के पास, और नागरिक स्वतंत्रता का प्रतीक है, उसे स्वतंत्रता चाहिए और राज्य को शक्ति चाहिए। कहीं शक्ति ज्यादा दे दी तो स्वतंत्रता कम हो जाएगी, कहीं स्वतंत्रता ज्यादा दे दी तो शक्तियां क्या हो जाएंगी, कम हो जाएंगी। इन दोनों में बैलेंस करने की बात होती है। नागरिकों को भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार प्रदान किया गया और यहाँ पर राज्य को थोड़े से कंट्रोल में रखा गया, राज्य को थोड़े से रिस्ट्रिक्शन कर दिए गए। तो निर्बंधन राज्य के लिए कहां पास बताए गए हैं, मौलिक अधिकार में बताए गए हैं, ठीक है, यहां पास तो नहीं बताया गया डीपीएसपी में, तो ये डी पॉइंट क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, ठीक, क्योंकि जो डीसी डीपीएसपी है वो केवल और केवल कौन देता है, सरकार ही देता है, तो उस पर निर्बंधन की कोई बात यहां शामिल नहीं होने वाली है। आई बात समझ में? तो अब बढ़ते हैं हम लोग सातवें प्रश्न की ओर।
मार्शल लॉ के बारे में है, सेना विधि के बारे में है ये। जहाँ कहीं भी सेना विधि लागू होने की स्थिति होती है तो मूल अधिकारों को सीमित करने की शक्ति किसे प्राप्त है? आसान प्रश्न है, बहुत आसान हो गया, ये संसद को ही प्राप्त है। संसद ही क्या कर सकती है कि जहाँ कहीं भी सेना विधि लागू कर दी गई है वहाँ पर वो मौलिक अधिकारों पर निर्बंधन लागू कर सकती है। इस संबंध में ना भारतीय संविधान के अनुच्छेद 34 में प्रावधान किया गया है। 34 अनुच्छेद 34 में 34 में इस संबंध में प्रावधान किया गया है कि किसी क्षेत्र में यदि सैन्य विधि लागू है तो संसद कानून के माध्यम से, विधि के माध्यम से उस क्षेत्र के लिए मौलिक अधिकारों पर कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगा सकता है, या फिर संघ या फिर राज्य, या संघ मतलब जो केंद्र सरकार, राज्य मतलब अभी जो राज्य या प्रांत की सरकार जो है उनके संबंध में जो भी अधिकारी है उनको पूरकता प्रदान करने के लिए, उनके द्वारा जो भी कार्य किए जाते हैं उनको सही साबित करने के लिए क्या किया जा सकता है, कानून बनाने का निर्माण किया जा सकता है। और ये कौन कर सकता है? राष्ट्रपति नहीं कर सकते, कैबिनेट नहीं करवा सकता राष्ट्रपति जी से, या फिर राज्यपाल नहीं कर सकते। कौन कर सकता है? केवल संसद कर सकता है। आ सकता है क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है मूल अधिकारों के संबंध में ही है, फिर से विचार करने पर बात कर रही है, विचार करते हैं चलिए अब इस पर। फिर पूछा है सत्य के बारे में, विचार करना है और केवल सही को खोजना है। यदि मूल अधिकार का कोई संशोधन, मतलब भाग तीन में कोई संशोधन हो गया है, चलिए ठीक है संशोधन करवा दिया, मूल अधिकारों का कोई संशोधन नवी अनुसूची में शामिल कर लिया जाए तो भी न्यायपालिका की न्यायिक पुनरीक्षण की शक्ति सीमित नहीं होगी। बिल्कुल सही है ये। यहां पर क्या कह रहा है कि यदि कोई संशोधन ऐसा है जो कि भाग तीन से संबंधित है और जब उस संशोधन को हम लोग रख देंगे कहां, नवी अनुसूची में, तो क्या उसका न्यायिक पुनर्विलोकन नहीं होगा? पहले क्या हुआ था, प्रथम संविधान संशोधन करके एक अनुसूची का निर्माण किया गया, नौवीं अनुसूची। क्यों किया गया? क्योंकि न्यायपालिका का जुडिशियल रिव्यू की शक्ति को कम किया जा सके। यदि किसी कानून को हम लोग क्या करते हैं, नवी अनुसूची में डाल देते हैं, तब न्यायपालिका उस पर जुडिशियल रिव्यू नहीं कर सकती थी कि वो मौलिक अधिकार छीनता है या नहीं छीनता है, वो किसी और अधिकारों को छीनता तो नहीं, ये सब कुछ चेक नहीं किया जा सकता था। लेकिन केशवानंद भारती वाद में क्या होता है कि मौलिक ढांचा का सिद्धांत आ जाता है। 1973 केशवानंद भारती वाद में मौलिक ढांचे के सिद्धांत का प्रतिपादन किया जाता है और इसके बाद ठीक 1976 में बयालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा संसद न्यायिक पुनर्विलोकन की शक्ति को छीन लेती है कि न्यायिक पुनर्विलोकन नहीं करने दिया जाएगा। 1976 में छीन लिया। 1981, 1981 और 1980, 1980 में मिनर्वा मिल्स मामला और 1981 में वामन राव मामले में यह निर्णय दिया जाता है कि जो मौलिक कर्तव्य या फिर ये जो मौलिक जो ढांचा है उसमें न्यायिक पुनर्विलोकन की शक्ति पहले से शामिल है। अर्थात जो न्यायपालिका है वो विधायिका और कार्यपालिका सरकार के तीन अंग होते हैं।
एक होता है लेजिस्लेटिव, एक होता है एग्जीक्यूटिव और एक होता है जुडिशरी। लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी। तो लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव के द्वारा जो भी काम किया जाता है उन्हें चेक किया जाता है किसके द्वारा? न्यायपालिका के द्वारा, कि कहीं वो संविधान के उपबंधों के अधीन तो काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, ये चेक करने का प्रावधान है। इसे कहा जाता है जुडिशियल रिव्यू, न्यायिक पुनर्विलोकन का सिद्धांत। तो जब यहाँ पर छिहत्तर संविधान संशोधन के माध्यम से संसद ने इस बात पर प्रतिबंध लगा दिया कि संविधान संशोधन को लेकर न्यायिक पुनर्विलोकन नहीं हो सकता, खासकर जब वो नवी अनुसूची में भी चले जाए तब नहीं हो सकता, तब जाके मिनर्वा मिल्स मामले में यह कहा कि हमने जब मौलिक ढांचा का सिद्धांत दिया था तो इस मौलिक ढांचे में हमने ये कहा था कि मौलिक ढांचे में आप परिवर्तन नहीं कर सकते। भारतीय संविधान में संसद को कहीं भी संशोधन करने की शक्ति प्राप्त है। केशवानंद भारती का जजमेंट नंबर वन कि भारतीय संसद भारतीय संविधान के किसी भी हिस्से में संशोधन कर सकती है, लेकिन ऐसा संशोधन मौलिक ढांचा में परिवर्तन नहीं करना चाहिए। तो मौलिक ढांचा का सिद्धांत आ गया, न्यायिक पुनर्विलोकन खत्म कर दिया। 1980 में न्यायिक पुनर्विलोकन को ही मौलिक ढांचा घोषित कर दिया। इसका मतलब है कि संशोधन के माध्यम से न्यायिक पुनर्विलोकन की शक्ति को खत्म नहीं किया जा सकता है। अर्थात अर्थात कोई भी संशोधन हो, चाहे वो किसी भी अनुसूची में हो, उसका न्यायिक पुनर्विलोकन तो होगा, मतलब होगा। तो पहला है सही, मतलब उनकी शक्तियों को सीमित नहीं कर सकते। आगे बढ़ते हैं सेकंड के लिए। 24 अप्रैल 1973 के बाद नवीं अनुसूची में शामिल किए जाने वाले किसी भी विषय पर न्यायपालिका न्यायिक पुनर्वीक्षण कर सकता है। जी हाँ, कर सकता है। यही डेट क्यों? क्योंकि इस दिन केशवानंद भारती का जजमेंट आया था और यहां पर यह कहा गया कि देखो पुराने जजमेंट है जो 24 अप्रैल 1973 से पहले के जो भी संशोधन किए गए हैं 1973 से पहले, उन पे हम ऐसा रिस्ट्रिक्शन नहीं लगाते हैं। उनको हम लोग ठीक है जाओ जाने दो करके, उनमें मौलिक ढांचा क्या हो रहा था क्या नहीं हो रहा था, तो हम लोग भूतलक्षी प्रभाव नहीं रखेंगे। इस कानून का जो मिनर्वा मिल्स वामन राव का जो मामला था उसमें जो 24 अप्रैल 1973 के डेट का जो कोटेशन आया तो उसमें यह कहा गया कि हम इसका भूतलक्षी प्रभाव नहीं रखने वाले हैं। मतलब मौलिक सिद्धांत जो है, जो मौलिक ढांचा है, उसका भूतलक्षी प्रभाव नहीं है। मौलिक ढांचे का जो सिद्धांत है वो केवल 24 अप्रैल 1973 के बाद आने वाले कानूनों के लिए है, उसके बाद आने वाले संशोधनों के लिए है। 24 अप्रैल 1973 से पहले न तो मौलिक ढांचा था और न ही जो संशोधन और जो कानून बनने थे उन पर कोई मौलिक ढांचे का सिद्धांत लागू किया जाएगा। अर्थात एक डेट फिक्स कर दिया गया कि 24 अप्रैल 1973 के पहले में मौलिक ढांचे का सिद्धांत लागू नहीं होगा। अर्थात कोई भी कानून बने, या कोई भी संशोधन होए, कोई भी संविधान का संशोधन हो, इस पर मौलिक ढांचा का सिद्धांत लागू नहीं होगा। 24 अप्रैल के बाद यदि आप कोई संशोधन करते हैं, कोई कानून बनाते हैं, तो उस पर मौलिक ढांचे का सिद्धांत क्या हो जाएगा, लागू हो जाएगा, प्रभावी माना जाएगा। और हमने देख ही रखा है कि मिनर्वा मिल्स मामले में क्या कह दिया गया है कि यहाँ पर जो न्यायिक पुनर्विलोकन की शक्ति है वो खुद स्वयं में क्या है, मौलिक ढांचा है। तो इसका मतलब बी पॉइंट भी क्या हो जाएगा यहाँ पर सही, पहला और दूसरा दोनों सही है, सी ऑप्शन में आ जाएगा, एक और दो दोनों सही हो जाएंगे। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है भारतीय संविधान के भाग चार का संबंध, ये तो डीपीएसपी से है, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों से है, बिल्कुल सही है, ठीक है, उसके तत्वों से है, ये आधा तत्व, ठीक, उसके तत्वों से। दूसरा, वर्तमान में भाग चार के कुछ ही उपबंध शेष बचे हैं जो न्यायालय द्वारा परिवर्तनीय नहीं है। देखो, अगर बहुत ज्यादा संवैधानिक शब्दों में फंसकर इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो ये वाला पॉइंट गलत निकलने लगेगा, क्योंकि न्यायालय द्वारा तो कोई परिवर्तनीय नहीं है। अनुच्छेद सैंतीस कहता है कि इस भाग के कोई भी उपबंध न्यायालय द्वारा परिवर्तनीय नहीं होंगे, लेकिन बहुत ज्यादा ना, अब केवल इसके भाव को समझो। वर्तमान में, अभी प्रेजेंट की बात करता है कि वर्तमान समय तक जो डीपीएसपी के प्रावधान हैं उनमें कुछ ही ऐसे बचे हुए हैं जो कि न्यायालय द्वारा परिवर्तनीय नहीं है। न्यायालय ने कैसे परिवर्तनीय करा दिया भैया? तो डीपीएसपी के जितने भी प्रावधान थे ना, जितने भी मतलब मैक्सिमम प्रावधान को वो मौलिक अधिकार के संगत घोषित कर दिया कि भाई इसमें लिखा हुआ आर्टिकल 45 शिक्षा का अधिकार एक मौलिक अधिकार है, घोषित कर दिया आर्टिकल 21 के तहत। तो डायरेक्टली तो इन्हें इन्वॉल्व नहीं किया गया, न्यायपालिका यहाँ पर डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं हुई। न्यायपालिका ने मौलिक अधिकारों का रेफरेंस दे देकर डीपीएसपी के कई सारे प्रावधानों को क्या घोषित कर दिया है कि ये मौलिक अधिकार होंगे, और न्यायपालिका की व्याख्या संविधान में शामिल है। सीधी सी बात है, जब हम संविधान के अंगों की बात करते हैं, संविधान के प्रावधानों की बात करते हैं, तो उसमें जाहिर सी बात है न्यायपालिका का हमेशा जजमेंट क्या हो जाएगा, शामिल हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जो संविधान का इंटरप्रिटेशन करने का, अर्थात उसका उल्लेख करने का, उसका, उसके बारे में बताने का, व्याख्या करने का जो अधिकार है, एकमात्र अधिकार वो न्यायपालिका को दिया गया है। तो न्यायपालिका जब चाहे जैसा चाहे और जब जैसा उसको उचित लगे वैसा वो व्याख्या कर सकती है। तो आर्टिकल 21 का व्याख्या करते, आर्टिकल 19 का व्याख्या करते करते इतना ज्यादा वास्ट कर दिया उसे कि डीपीएसपी कई सारे प्रावधान लागू हो गए, कई सारे प्रावधान उन्होंने क्या है स्वतः लागू करा दिया। तो उस सेंस में इस प्रश्न को पूछा जाएगा, क्योंकि यहाँ पर वर्तमान की बात किया है, सीधा संविधान शब्द का प्रयोग नहीं किया, सीधा 1950 का प्रयोग नहीं किया, ठीक, आर्टिकल का मेंशन नहीं किया। वो एक इन जनरल प्रश्न को पूछ रहा है कि भारतीय संविधान के जो भाग चार में वर्तमान समय तक देखा जाए तो न्यायालय ने इसको कई सारे चीजों को लागू करा दिया, कुछ बचा हुआ है, जैसे चवालीस लागू नहीं किया, चाहे तो समानता के तहत इसको लागू कर सकता है कि भारत में क्या आना चाहिए, समानता, आर्टिकल चौदह समानता का अधिकार, लागू करवा सकते हैं, प्रवर्तनीय है, बोल देगा लागू कीजिए इसे करके, लेकिन अभी तक ऐसा कोई क्लॉज नहीं आया है, मतलब कुछ बचे हुए हैं, बाकी सबको न्यायपालिका बोल चुकी है कि इन्हें लागू कीजिए, इन्हें लागू कीजिए, लागू कीजिए। सत्य पूछ रहा है तो यहाँ पर दोनों सत्य लगेंगे, ठीक। कई बार हो जाएगा कि हमें केवल एक सत्य लगे, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जब आप इसे बहुत ज्यादा डीपली एनालिसिस करेंगे, अगर बहुत ज्यादा सोचेंगे, तो यहाँ पर दूसरा पॉइंट भी हमें क्या लगेगा, सही लगेगा, ठीक है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा है अनुच्छेद 27 के संबंध में, बहुत इंपॉर्टेंट अनुच्छेद है ये। मूल अधिकार के जो वर्गीकरण की बात करते हैं उसमें पहला वर्गीकरण है समता का अधिकार, दूसरा है स्वातंत्र्य का अधिकार, तीसरा है आपका यहाँ पर शोषण के विरुद्ध अधिकार 23 और 24, फिर आता है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार 25 से 28। अर्थात ये जो चौथा वर्गीकरण है धर्म की स्वतंत्रता का, उससे रिलेटेड है, जो कि 25 से कहां तक मिलेगी हमें, 28 तक मिलेगा, 25 से लेकर 28 तक। उसमें भी एक आर्टिकल है 27। 27 ये कहता है, नागरिकों को ये अधिकार देता है कि नागरिक किसी भी टैक्स को नहीं पटाएंगे, किसी भी कर का अदायगी नहीं करेंगे, यदि उस कर की अदायगी से जो सरकार है वो केवल एक विशिष्ट धर्म या विशिष्ट संप्रदाय का ही क्या करती है, कल्याण करती है, केवल उन्हें ही अंशदान देती है, केवल उन्हें ही अनुवृत्ति देती है, केवल उन्हें ही ग्रांट्स मिलता है, तो फिर ऐसा कर आप नहीं देंगे। अर्थात अनुच्छेद 27 दो भागों में बात करता है, पहला और दूसरा। पहला यह कहता है कि जो सरकार है कोई वो धार्मिक कर नहीं लगा सकती। जी हाँ, ये भी प्रावधान कर सकता है कि वर्तमान में अब धार्मिक कर लगाया नहीं जा सकता, जैसे पहले के राजा महाराजा धार्मिक कर लगाते थे, गैर जैसे इस्लाम के समय जब भारत में इस्लाम था, शासक थे, है ना, मतलब जब इस्लामिक शासक थे यहाँ पर, मुगल शासक हो गए, है ना, जैसे सल्तनत काल हो गई, तो उस समय क्या था, जजिया कर लगता था। हिंदुओं पर लगने वाले कर क्या थे, जजिया कर थे। तो उस टाइप का कोई भी धार्मिक कर आप नहीं लगा सकते। और जो भी टैक्स का पैसा जो आएगा, जो उगाही होगी, जो टैक्स के पैसे की उगाही होगी, जब उसका संदाय करने की बात आएगी, जब उसे ट्रांसफर करने की बात आएगी, तो वो सभी में बराबर बराबर बटेगा। मतलब खर्चा करो तो सबके लिए करो और किसी एक से ही पैसा मत लो, सीधी सी बात है। अनुच्छेद 27 इस संबंध में प्रावधान करता है, उसी को लेकर यह प्रश्न है। अनुच्छेद 27 में प्रावधान है कि राज्य किसी धर्म विशेष की उन्नति के लिए राजकीय धन का प्रयोग नहीं करेगा। जी हाँ, यह सत्य है। किसी विशेष के लिए, देखो करो तो सबके लिए करो, किसी विशेष के लिए नहीं कर सकते आप, ठीक। तो पहला सही है। दूसरा, यदि राज्य विभिन्न धर्मों को समान महत्व देते हुए धन खर्च करता है तो अनुच्छेद 27 का उल्लंघन नहीं माना जाएगा, बिल्कुल सही है, ठीक। हमने देखा है कि भारत में जो धर्मनिरपेक्ष का स्वरूप है वो सकारात्मक है। ये जो अनुच्छेद 27 की बात आ रही है ना, वो सरकार और धार्मिक संप्रदायों के बीच में रिलेशंस की बात कर रही है। जो वेस्टर्न डेमोक्रेसीज हैं, जो पश्चिमी लोकतांत्रिक देश हैं, उनमें जो धर्मनिरपेक्ष का स्वरूप है, वो नकारात्मक है, वो नकारात्मक स्वरूप का है, जहां पर सरकार के संपूर्ण कार्यों को किससे अलग कर दिया जाएगा, तो धर्म से पूर्णतः अलग कर दिया जाएगा। इसका जो लीडर है वो फ्रांस है, धर्मनिरपेक्ष का लीडर फ्रांस कहा जाता है। पूरी तरीके से अलग कर दिया जाएगा, धर्म का काम अलग, सरकार का काम अलग, ये नकारात्मक स्वरूप। लेकिन भारत में ऐसा नहीं है, भारत में जो धर्मनिरपेक्ष का स्वरूप है वो सरकार साथ साथ लेकर चलने वाला है, धर्म को साथ लेकर चलेगी, लेकिन एक धर्म नहीं, जितने भी धर्म है सभी को लेकर चलेगी। किसी एक विशिष्ट धर्म को ना तो मान्यता देगी, न ही किसी एक विशिष्ट धर्म के लिए कोई विशेष कार्य करेगी। तो इस प्रकार से अनुच्छेद 27 का ये वाला पॉइंट भी क्या है, सही हो जाता है। हमारे यहाँ धर्मनिरपेक्ष का सकारात्मक स्वरूप पाया जाता है। दोनों पॉइंट सही है, सी ऑप्शन आ गया यहाँ पर, एक और दो दोनों क्या हो जाएंगे, सही हो जाएंगे। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है अनुच्छेद 19 के सब क्लॉज 3 से, अर्थात निर्बंधन की बात कर रही है। ठीक है, कौन सा निर्बंधन देखते हैं। अनुच्छेद 19(3 के अनुसार शांतिपूर्वक और निरायुध सम्मेलन के अधिकार पर युक्तियुक्त निर्बंधन के आधार पर। ठीक है, प्रश्न क्या है पहले ये समझ लेते हैं। निर्बंधन की बात कर रहे हैं कि मौलिक अधिकार पर कुछ निर्बंधन लगाए गए हैं जो कि बहुत सही है। यदि मैं कहूं कि सरकार आपको कुछ अधिकार प्रदान कर दे, सरकार प्रदान कर दे, आपका परिवार आपको प्रदान कर दे, है ना, आपका समाज आपको अधिकार प्रदान कर दे, कोई भी यदि आपको मान लेते हैं कोई भी अधिकार प्रदान किया गया, मान लेते हैं आपके परिवार में आप रहते हैं, अपने परिवार में ही रहते हैं आप, और आपको एक अधिकार दे दिया गया, घूमने का अधिकार, घूमने का अधिकार, ठीक, ये अधिकार मिल गया, तो पता चला अधिकार मिला और आप क्या है सुबह चाय पराठा खा के निकले और घूमते चले रहे, घूमते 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 रहे घूमते रहे, दस दिन के बाद लौटो घूम के, पिताजी पूछेंगे चप्पल उठा के बेटा कहाँ गया था, तो आप बोलोगे पापा मैं तो घूम रहा था, आपने तो बोला था घूमने के लिए, तो मैं घूम रहा था। पिताजी बोलेंगे अरे यार मैंने तो घूमने का अधिकार दिया तो ये बच्चा घूम रहा था। पिताजी समझ जाएंगे कि मेरे से गलती हो गई। अधिकार यदि आत्यंतिक हो जाए, अधिकार यदि एब्सोल्यूट हो जाए, यदि अधिकारों पर निर्बंधन न लगाए जाए, तो फिर अधिकार का आप इतना ज्यादा प्रयोग करेंगे जिससे अराजकता फैलेगी। यही तो अराजकतावाद का कॉन्सेप्ट है कि जहां राज्य की शक्तियां बहुत मिनिमम होती हैं, सरकार की शक्तियां बहुत कम होती हैं और नागरिकों की स्वतंत्रता बहुत ज्यादा हावी हो जाती है, वहां पास अराजकतावाद फैल जाता है, केओस मच जाएगा वहां पास पूरी तरीके से। यदि आपको सब चीज की छूट दे दी जाए कि आपके पास जितने अधिकार हैं उनमें बहुत ज्यादा छूट मिल गया आपको, तो बहुत ज्यादा अराजकता फैल सकता है। इसीलिए पिताजी बोलेंगे देख बेटा घूमने का अधिकार है लेकिन शाम को आठ बजे तक, ये क्या लग गया? रिस्ट्रिक्शन लग गया अब इस पर। तो वही है, जब सरकार या संविधान आपको अधिकार देती है तो उन अधिकारों पर युक्ति युक्त तरीके से निर्बंधन का प्रावधान भी किया जाता है ताकि आप अपने अधिकारों का दुरुपयोग करना ना चालू कर दें। इसीलिए कहा जाता है कि अधिकार आत्यंतिक नहीं है, अधिकार निरपेक्ष नहीं है, अधिकार एब्सोल्यूट नहीं है। ठीक, तो उसी निर्बंधन की बात कर रहे हैं। अनुच्छेद 19 सब क्लॉज 1 का क, ख, ग, घ, अंग च और छ, ये यहाँ पर चार छह है, टोटल सात हो गए ना। च तो पहले ही समाप्त हो गया, संपत्ति का अधिकार था। बोलने का अधिकार, सम्मेलन करने का अधिकार, संगठन बनाने का अधिकार, निवास करने का, घूमने का अधिकार, निवास करने का और कोई वृत्ति व्यापार कारोबार करने का अधिकार, वाणिज्य करने का अधिकार। जब अधिकार दिए गए तो इन पर निर्बंधन भी लगाए गए हैं। इसके लिए बनाया गया उन्नीस दो। बोलने, वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर निर्बंधन का प्रावधान है उन्नीस दो में और सम्मेलन करने की स्वतंत्रता पर निर्बंधन बताया गया है उन्नीस तीन में। ठीक, उन्नीस तीन में केवल दो प्रावधान है, लोक व्यवस्था और भारत की संप्रभुता और अखंडता को देखते हुए आपके सम्मेलन करने की स्वतंत्रता पर निर्बंधन लगाया जा सकता है। ठीक है, इसीलिए जो सम्मेलन करने की स्वतंत्रता मिली हुई है, अर्थात आपको जो अधिकार प्राप्त हुआ है सम्मेलन करने का, उस पर कुछ रिस्ट्रिक्शंस भी हैं और वो रिस्ट्रिक्शंस जस्टिफाइड हैं संविधान के द्वारा, वो है उन्नीस तीन पर और वो दो है लोक व्यवस्था और भारत की संप्रभुता और अखंडता की बात। बाकी ये दोनों प्रावधान उन्नीस दो में मिलेंगे। उन्नीस दो लिखा होता तो फिर ये चारों सही हो जाता, उन्नीस तीन लिखा है तो केवल लोक व्यवस्था और यहाँ भारत की संप्रभुता और अखंडता आएगी, पहला और दूसरा, केवल एक दो सही, मतलब यहाँ वाला पहला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक, तो याद रखिएगा निर्बंधन भी आपको याद रखने हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है निर्बंधन याद रखना। बात करते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? डायरेक्ट डायरेक्ट है, मतलब यहाँ सही जोड़ी नहीं मिला ना, सीधा पता ना, सुमेलित नहीं है। ठीक, अधिवास के द्वारा नागरिकता है ना, सिटीजनशिप बाय रेसिडेंस के बारे में बात करें, अधिवास डोमिसाइल के माध्यम से। जी हाँ, अनुच्छेद पांच में कहता है कि संविधान के प्रारंभ होने पर भारत में मामूली तौर पर निवास करने वाले, मतलब अधिवास करने वाले जो अभी वर्तमान में रह रहे हैं, उनकी नागरिकता का प्रावधान है। तो पहला तो सही है, अधिवास के नाम पर नागरिकता की बात करता है अनुच्छेद पांच। फिर भारत के बाहर रहने वाले भारतीय मूल के नागरिकों या फिर व्यक्ति के लिए नागरिकता, जी हाँ, अनुच्छेद आठ में यह भी लिखा हुआ है। पांच में लिखा है कि भाई कौन अधिवास के नाम पर नागरिक बनेगा। छह में यह लिखा है कि भारत से पाक, सॉरी पाकिस्तान से कहां आ चुका है, भारत आ चुका है, तो कैसे नागरिकता मिलेगी। सात में लिखा है कि भारत से पाकिस्तान गया, ठीक, और पाकिस्तान से फिर कब आ गया है, भारत, तो उसके नागरिकता के क्या अधिकार होंगे। आठ में भारतीय मूल के नागरिक के बारे में बताया गया है। नौ में नागरिकता की समाप्ति और दस में पांच छह सात आठ के लिए कानून बनाने की बात की गई है।
तो दूसरा तो सही है। तीसरा, नागरिकता की समाप्ति, ये गलत है, ये अनुच्छेद नौ में मिलेगा तो यही तो हमारा आंसर हो जाएगा। फिर पाकिस्तान को प्रवर्जन करने वाले, पाकिस्तान चले गए आप, कहाँ चले गए? पाकिस्तान, भारत से चले गए पाकिस्तान, तो आपके नागरिकता के क्या अधिकार होंगे, इसके लिए अनुच्छेद सात क्या है, प्रावधान करता है। इसमें कुछ डेट्स होते हैं, उनको जरूर याद कर लीजिएगा, है ना। जैसे आर्टिकल सिक्स में जब आप पढ़ेंगे तो वहां पर एक डेट आएगा उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस, वो याद कर लीजिएगा। और जो सेवंथ आएगा वहां पर एक मार्च दो हजार, सॉरी, एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस, उसे याद कर लीजिएगा। ये दो इंपॉर्टेंट डेट है, यहाँ पर काम आते हैं, ठीक। इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी पॉइंट, क्योंकि ये गलत है। नागरिकता की समाप्ति कौन से आर्टिकल्स में है, तो वो है नौ में है। बात करते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, बंबई पुनर्गठन अधिनियम 1960 के माध्यम से बंबई राज्य को महाराष्ट्र तथा गुजरात में बांट दिया गया। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही है। जब दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन में एक घटना घटती है कि फजल अली आयोग बनाया जाएगा। क्यों बनाया जाता है? क्योंकि देखो अक्टूबर उससे भी पहले चलते हैं, उन्नीस सौ बावन में पोट्टी श्री रामल्लू जी, ये भी अक्टूबर के समय का रहता है, उन्नीस सौ बावन में पोट्टी श्री रामल्लू जी तेलुगु भाषी राज्य आंध्र प्रदेश की मांग को लेकर अनशन करते हैं और अपने प्राण त्याग देते हैं। लगभग छप्पन दिनों का अनशन चलेगा यहाँ पर, छप्पन संतावन दिन कुछ ऐसे ही डाटा रहता है, उस दिन तक अनशन चलता है और इनकी प्राण क्या हो जाती है, शहीद हो जाते हैं। ये आनन फानन में तीन दिन के भीतर, ठीक है, बात माननी पड़ती है और आंध्र प्रदेश को एक नया राज्य बनाना पड़ता है। किस आधार पर बनाएंगे आप? भाषा के आधार पर। तेलुगु भाषा के आधार पर आंध्र प्रदेश एक राज्य बन जाएगा। देन उसके बाद जब एक को बनाया, और ये बनता है कब? अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को, ठीक है, उन्नीस सौ तिरपन को बनेगा। जब एक को जब आपने भाषा के आधार पर राज्य बना दिया, जब एक को बनाया है तो फिर सबको बनाना पड़ेगा, क्योंकि जब एक को मिला तो सबको मिलना चाहिए, क्योंकि अब तो ये अधिकार के रूप में वर्णित हो गया। तो इसीलिए भाषा के आधार पर राज्यों के गठन के लिए एकमात्र समिति बनी, वो है फजल अली आयोग। उससे पहले जो दो तीन समिति आप पढ़ते हैं वो आधार तलाश करने के लिए पढ़ते हैं कि कौन से आधार पर राज्यों का गठन किया जाए, लेकिन अब तो आधार बन गया है, वो क्या है, भाषा। तो भाषा के आधार पर गठित करने के लिए एक आयोग बनेगा फजल अली, अध्यक्ष रहेंगे ये। उन्नीस सौ तिरपन का आयोग है, दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन का। अध्यक्ष फजल अली रहेंगे, इसलिए उनके नाम पर इसका आयोग का नाम पड़ गया। दो और सदस्य रहते हैं, के एम पणिकर और एच एन कुंजरू, हृदयनाथ कुंजरू जी और के एम पणिकर भी रहेंगे इसमें। फजल अली आयोग ने कहा कि एक काम कीजिए, चौदह राज्य बनाइए और छह यूनियन टेरिटरी बनाइए, लेकिन होता क्या है, सोलह राज्य और तीन यूनियन टेरिटरी बनाए जाते हैं। सॉरी, ये उल्टा हो गया, सोलह राज्य तीन यूनियन टेरिटरी की अनुशंसा की गई, चौदह छह यहां बस बनाया गया, ठीक है। लेकिन फजल अली आयोग ने क्या किया कि दो राज्य को छोड़ दिया। इसने कहा था कि हमारे देश में ये जो क, ख, ग और घ वाले जो राज्य का हम लोग वर्गीकरण करके बैठे हैं, ये से समाप्त कर दो। जब भारतीय संविधान लागू होता है तो उस समय राज्यों को क, ख, ग और घ में रखा जाता है।
सब समाप्त कर दीजिए और देश में बनाइए 16 राज्य और तीन यूनियन टेरिटरी। इतना बोल दिया उसने कि 16 राज्य बनाइए, तीन यूनियन टेरिटरी बनाइए, लेकिन इसमें उन्होंने ये कह दिया कि दो राज्यों का बंटवारा हम नहीं कर पाएँगे, वो है बंबई और गुजरात। मराठी भाषी और गुजराती भाषी को अलग नहीं कर पाएँगे। और दूसरा था पेप्सू को, पंजाब और हरियाणा को, हिमाचल प्रदेश के भी कुछ एरिया को आ जाता है पेप्सू में, तो इसको भी अलग नहीं कर पाएँगे। तो पंजाब का मुद्दा सॉल्व नहीं हुआ और इसके साथ साथ बंबई और गुजरात का मुद्दा सॉल्व नहीं हो पाया। अर्थात फजल अली आयोग दो जगह फेल हो जाता है, वो है बंबई गुजरात और यहाँ पेप्सू में। ठीक है, तो इन दोनों का सुलझा नहीं पाया था। बाद में 1960 के पुनर्गठन अधिनियम के तहत बंबई को अलग कर दिया जाता है, किससे? गुजरात से। गुजरात अलग राज्य बनेगा, बंबई अलग बनेगा। गुजरातियों की जो मांग थी कि बंबई शहर हमें मिला मिलना चाहिए, वो यहाँ पर मांग मानी नहीं गई। बंबई कहाँ चला गया है? महाराष्ट्र के पास है आज के डेट में। ठीक, तो इसके तहत ये मामला सुलझ जाता है। अब तो 1960 का मामला सही है यहाँ पर कि गुजरात और महाराष्ट्र को क्या कर दिया गया, बांट दिया गया, पहला सही है। दूसरा, उन्नीस सौ बासठ में नागालैंड को एक स्वतंत्र राज्य बनाया गया। जी हाँ, पंद्रहवां राज्य, चौदह राज्य तो बन गए, सोलह तीन की अनुशंसा की थी, सोलह तीन की अनुशंसा की, बना कितना था? चौदह छह, चौदह और छह बना तो चौदह राज्य बने, छह यूनियन टेरिटरी। पंद्रहवां राज्य बनेगा गुजरात और सोलहवां राज्य बनेगा उन्नीस सौ तिरसठ में नागालैंड। नागालैंड क्या बनेगा? सोलहवां राज्य बनेगा भारत का। आई बात समझ में? तो ये भी क्या हो जाएगा, सही है, असम से अलग करके इसे बना दिया जाएगा, दोनों सही है यहाँ पर, ऑप्शन नंबर सी, एक और दो दोनों क्या हो जाएँगे, सही हो जाएँगे। ठीक, अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं। अगला प्रश्न हमारा रहेगा यहां से प्रस्तावना से है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में उल्लेखित न्याय के अंतर्गत संविष्ट तत्वों को कौन-कौन से हैं? कौन-कौन सा न्याय है जी हमारे पास? सामाजिक न्याय है, आर्थिक न्याय है और राजनीतिक न्याय है। क्या होता है सामाजिक न्याय? समाज का कल्याण होना चाहिए, यही तो सामाजिक न्याय है। समाज में न्याय होना चाहिए, महिला पुरुष बराबर होने चाहिए, छूत अछूत नहीं होना चाहिए, कोई ऊपर नहीं कोई नीचे नहीं, कोई उपाधि नहीं होना चाहिए। जो वंचित वर्ग है उनका थोड़ा सा कल्याण करना चाहिए, क्योंकि समाजवादी अवधारणा है हमारे पास। ये सब क्या है, सामाजिक न्याय के अंतर्गत आएगा। आर्थिक न्याय मिलना चाहिए, अर्थात उच्च और नीच की जो गहराई है जो अर्थव्यवस्था को लेकर वो नहीं होना चाहिए। जो संसाधन है वो सभी पर समान रूप से वितरित होने चाहिए। आर्थिक क्रियाकलाप ऐसा होना चाहिए जिससे धन का केंद्रीकरण ना हो, ये क्या है, आर्थिक न्याय है। राजनीतिक न्याय, पॉलिटिकली सब स्ट्रांग होने चाहिए, अर्थात सबके पास वोटिंग राइट्स होने चाहिए, सबको बोलने का अधिकार होना चाहिए, संगठन बनाने का अधिकार होना चाहिए, सम्मेलन करने का अधिकार होना चाहिए, राजनीतिक क्रियाकलापों में भाग लेने का अधिकार होना चाहिए, पॉलिटिकल पार्टी बनाने का अधिकार होना चाहिए, चुनाव लड़ने का अधिकार होना चाहिए, सब कुछ अधिकार है। तो यही तो न्याय है, ये सारे न्याय इसमें शामिल हो जाते हैं। पहला, सही को पूछ रहा है ना, वो समाविष्ट है, कौन कौन से समाविष्ट है, न्याय में क्या क्या शामिल कर लिए गए? तो पहले अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति व अन्य पिछड़े वर्गों को दिया जाने वाला आरक्षण सही है, सामाजिक न्याय के तहत दिया जा रहा है, मिलता है। ठीक, इंदिरा साहनी केस में सीधा सीधा कहा था भाई, सुप्रीम कोर्ट ने इंदिरा साहनीवाद में यह भी कह दिया था कि जो आरक्षण है वो समानता के विरोधी नहीं है, ठीक, बल्कि वो समानता लाने के लिए ही दी जा रही है, समानता लाने के लिए समता दी जाती है, याद रखिएगा, इक्विटी पहले आएगा, इक्वालिटी बाद में मिलेगी आपको। फिर है महिलाओं को दिया जाने वाला आरक्षण, ये भी आ जाएगा। वयस्क मताधिकार के साथ साथ वंचित वर्गों के लिए राजनीतिक आरक्षण, हाँ ये भी है, ठीक, दोनों मिलता है हमारे यहाँ। फिर है आर्थिक संसाधनों का समान वितरण, ये भी है, चारों है, चारों न्याय है हमारे पास, तो मतलब क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन, पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, लास्ट है ये हमारा प्रश्न आज का। अनुच्छेद 23 के अंतर्गत 23 की बात कर रहा है, शोषण के विरुद्ध अधिकार की बात कर रहा है, मानव दुर्व्यापार और बलात् श्रम की बात करेगा के अंतर्गत राज्य सार्वजनिक प्रयोजन के लिए, नहीं ये पहले पॉइंट की बात नहीं कर रहा है। जब आप अनुच्छेद 23 की बात करते हैं, भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद 23 है उसमें दो क्लॉज मिलेंगे। पहला क्लॉज तो ये कहता है कि मानव दुर्व्यापार और बलात्श्रम प्रतिबंध किया जाता है, निषेध किया जाता है, ठीक, मतलब किसी का मानव का दुर्व्यापार नहीं होगा और बलात्श्रम नहीं होगा। लेकिन दूसरा पॉइंट ये कहता है, बलात्श्रम का मतलब बलपूर्वक श्रम नहीं करा सकते आप किसी से, लेकिन दूसरा पॉइंट कहता है कि बलपूर्वक श्रम कराया जा सकता है। राज्य जो है, जो सरकार है, वो यदि चाहे तो सार्वजनिक क्रियाकलापों के संबंध में अनिवार्य सेवा आरोपित कर सकती है कि आपको यहाँ पर सेना सेवा देना है, मतलब देना पड़ेगा, अनिवार्य सेवा अधिरोपित कर सकती है। जी हाँ, सरकार के पास पावर्स हैं कि वो आपको सार्वजनिक कार्य है तो अनिवार्य सेवा अधिरोपित कर दे, तो ये तो है। दूसरे में विभेद नहीं करेगी। फिर अगला है कि इसमें किस आधार पर विभेद नहीं करेगी। जी हाँ, यहां पर विभेद करने से रोका गया कि सरकार जब लोगों पर इंपोज करेगी कि आपको काम करना ही करना है, कोई मान लेते हैं कोई सार्वजनिक कार्य आ गया, एग्जाम्पल के तौर पर कहीं बाढ़ आ गया किसी एरिया में, तो वहां पर बोल दिया कि चलो आइए सबको काम करना है, अधिरोपित कर दिया, आइए और सबको काम करना है, तो ऐसा नहीं कर सकती कि विभेद करना चालू कर दे, नहीं नहीं नहीं, इस धर्म का मत आना, इस जाति का मत आना, इस मूल वंश का मत आना और इस इसका मत आना, ऐसा बिल्कुल नहीं कर सकती। तो इसमें यह पूछा जा रहा है क्वेश्चन में कि किस आधार पर विभेद नहीं कर सकते, बाकी नाम पर विभेद कर सकते हो लेकिन इन आधारों पर विभेद नहीं कर सकते। तो आर्टिकल 23 का जो सब क्लॉज 2 है उसमें चार आधार बताए गए हैं कि चार आधारों पर विभेद नहीं किया जा सकता। जैसे धर्म के आधार पर विभेद बिल्कुल नहीं किया जा सकता, जाति के आधार पर बिल्कुल भी विभेद नहीं किया जा सकता, मूल वंश के नाम पर विभेद और नहीं किया जा सकता और ही वर्ग के नाम पर विभेद नहीं किया जा सकता। इनके अलावा किसी नाम पर आप विभेद करो कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो चार क्लॉज मिलेंगे, इन चार के आधार पर कभी भी विभेद नहीं हो सकता। धर्म के नाम पर मतलब ऐसा नहीं कह सकते कि इस धर्म के आना इस धर्म के मत आना, इस जाति का आना इस जाति का मत आना, इस डायनेस्टी का आना इस डायनेस्टी का मत आना, ऐसा बिल्कुल नहीं। इस क्लास के वर्ग आना ये वाला मत आना, मतलब शिक्षा वर्ग आना मजदूर वर्ग मत आना, इस टाइप का नहीं हो सकता। तो इन चार के आधार पर नहीं हो सकता। देख लेते हैं कौन कौन सा इसमें। पहला, दूसरा, पांचवा और छठवां। लिंग के आधार पर विभेद हो सकता है। जी हाँ, लिंग के आधार पर बोल सकते हैं, पुरुष आना महिला मत आना, पुरुष आ जाना फीमेल मत आना, मेल आ जाना, ऐसा हो सकता है। जी हाँ, ठीक। तो ये कैंसिल हो जाएगा, ये कैंसिल, ये कैंसिल और ये कैंसिल हो जाएगा। तो एक, दो, पांच और छह हमारा क्या हो जाएगा आंसर, एक, दो, पांच, छह। सी ऑप्शन क्या हो जाएगा आंसर होगा। इस प्रकार से आज हमने क्या देखा, भारतीय संविधान को लेकर कुछ वस्तुनिष्ठ प्रश्नों पर ध्यान दिया, बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, कॉन्सेप्चुअल बेस्ड क्वेश्चन है। ठीक, I hope कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा। मैं फिर से आपसे मिलूंगा अगली कड़ी को लेकर, तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए, खुश रहिए, तब तक के लिए धन्यवाद।